Hello friends, Himachal hill study में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि hamirpur चयन बोर्ड ने आज एक rejection list जारी की है पोस्ट कोड 768 के लिए, जो कि डिफेंस इंस्ट्रक्टर की है और चीफ इंस्ट्रक्ट इंस्ट्रक्टर, प्लेटून कमांडर, ये सभी एक ही पोस्ट के नाम है। तो आज चयन बोर्ड ने इसकी जो रिजेक्ट लिस्ट जारी की है वो दो कैटेगरी में जारी की है। तो मैं आपको बताऊंगा कि वो कि कौन कौन सी कैटेगरी में इन्होंने दो rejection list जारी की है। तो जो इन्होंने जो पहली ये rejection list जो है जारी किया है, ये इन्होंने इसलिए किया है कि इन्होंने जो भी कैंडिडेट्स हैं इन्होंने अपनी फ़ीस नहीं जमा करवाई है कि due to non payment of, ठीक है। तो जिस किसी का भी है तो वो देख सकता है जाके। और जो इन्होंने अगली rejection list जारी की है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो मैं बता देता हूँ कि वो इन्होंने किस लिए जारी की है, ठीक है। तो जिस किसी का भी एग्ज़ाम हो वो अपना नाम चेक कर लें। और दूसरा है शायद इस ये एक पोस्ट के लिए एग्ज़ाम था जो कि एससी कैटेगरी के लिए था। और ये जो एग्ज़ाम होने वाला है ये 23 सितंबर को होने वाला है hamirpur में सुबह। और 23 सितंबर को ये एक और एग्ज़ाम होने वाला है hamirpur में, आपको पता ही होगा जिसने भरा होगा कि medical laboratory technician grade 2 का, और वो इवनिंग सेक्शन में है। तो जिस किसी का भी है तो वो देख लें, और जिस तरह उसकी भी rejection list आती है मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, सूचित कर दूंगा, ठीक है। तो अब मैं आपको भी rejection list बी के बारे में बताता हूँ कि वो इन्होंने किस लिए जारी किया और किस लिए रिजेक्ट किए हैं बच्चों के फॉर्म। तो ये रही rejection rejection list बी। तो ये इन्होंने इसलिए जारी की है क्योंकि इसमें जो पोस्ट थी वो सिर्फ एससी कैटेगरी के लिए थी, लेकिन जो मतलब कैंडिडेट्स थे उन्होंने देख लो, आप देख सकते हो कि एसटी फ्रॉम किन्नौर कि इन्होंने और बीपीएल वालों ने एसटी वालों की, ये सिर्फ एससी के लिए पोस्ट थी, तो इस वजह से इन्होंने ओबीसी और एसटी जनरल वालों को बाहर कर दिया है, ठीक है। तो सिर्फ इन्होंने एससी वालों को ही रखा है। तो आप आगे से ध्यान रखें कि जब भी आप फॉर्म भरोगे तो आप देख लें कि वो पोस्ट किस कैटेगरी के लिए है। अगर आपकी कैटेगरी के लिए है तो मत भरें, ठीक है। बाकी आपको पता ही है कि अगर जनरल से हो तब तो उसे कोई भी भर सकता है, लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर के लिए दे रखी हो जैसे एसटी के लिए या एससी के लिए, और आप भी ओबीसी से हो तो आप उसे नहीं भर सकते हो, ठीक है। अगर जनरल के लिए है फिर आप चाहे ओबीसी से हो, एससी से हो, एसटी से हो तो आप उसे भर सकते हो, क्योंकि फिर आप जनरल कैटेगरी के साथ फाइट कर सकते हो उसे लेके। तो ये बताना था कि क्योंकि अगर आप फॉर्म भरते हो तो आपके साइबर कैफ़े जाते हो तो वहाँ फॉर्म भरने के पैसे एक्स्ट्रा लगते हैं, तो इस वजह से आगे से ध्यान रखें, ठीक है। बाकी अगर आप खुद भर लेते हो तब तो खैर कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी अपना टाइम क्यों ख़राब करना फॉर्म भर के, ठीक है। तो आप इसे भी चेक कर लें, इसमें भी आपका नाम हो सकता है। बाकी आपको इतना ही बताना था, जैसे कोई और रिजेक्ट लिस्ट भी जारी होगी तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। Thank you.